Hey guys welcome back to Indian YouTuber Sonali Mishra channel. मैं हूँ सोनाली और मैं आज आप लोगों के साथ biotique gold radiance facial kit की रिव्यू शेयर करूँगी और इतनी डिटेल में रिव्यू शेयर करूँगी जैसा आपको और किसी भी वीडियो में नहीं मिलेगा। और साथ ही साथ पूरी अच्छी तरीके से बताऊंगी कि सिक्स स्टेप्स facial को आप किस तरीके से घर में बिना किसी की मदद लिए ही कर सकते हो। सो फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए, इसकी एमआरपी है टू फिफ्टी रुपीज़, लेकिन अलग अलग शॉप पर अलग अलग ऑफर के चलते ही आपको डिफरेंट प्राइस में अवेलेबल है। जैसे कि मुझे वन नाइन्टी थ्री में अवेलेबल हुआ और यहीं पर इसकी बैक साइड पे पूरी सिक्स स्टेप्स डिटेल में लिखी हुई है कि किस तरीके से इसको यूज़ करना है बारीकी से। और नीचे देख सकते हो आप, यहाँ पर स्टार मार्क करके लिखा हुआ है कि क्या दो स्टेप्स फॉलो करने से ये ज़्यादा इफेक्टिव होगी। सो, मैं अभी इन सारी स्टेप्स के बारे में डिटेल में नहीं बता रही हूँ। जब मैं अप्लाई करूँगी अपने फेस के ऊपर हर एक स्टेप के बारे में मैं डिटेल में बताऊँगी। और आप लोग चाहेंगे तो पढ़ना तो इसको पॉज करके थोड़ा सा आप लोग देख भी सकते हो कि किस स्टेप को किस तरीके से यूज़ करना है। इसकी पैकेजिंग गोल्ड कलर के चलते मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। और इस साइड में देखिए इसका पूरा नाम लिखा हुआ है Biotique advanced Ayurveda radiant young skin gold radiance facial kit. और इस साइड पे देखिए सारे जो पाउच है सबके कंटेंट है टेन ग्राम और एक जो कलर करेक्टर क्रीम है और जो इस फेशियल का सिक्स्थ स्टेप है वो है फिफ्टीन ग्राम का। और जितना पूरा फिफ्टीन ग्राम आपको लगेगा नहीं तो ये ऐसा क्रीम गिफ्ट आप रख सकते हो ये वाला क्रीम। तो ये वाला क्रीम डार्क स्पॉट रिड्यूस करने में काफ़ी ज़्यादा मददगार है। आपकी स्किन में अगर बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन है, डार्क स्पॉट्स वगैरह है तो आप इसको रात को सोने से पहले यूज़ करके लेफ्ट फॉर ओवरनाइट रख सकते हो। तो ये आपकी स्किन पे एक विजिबल रिजल्ट दिखाएगा, जैसे कि आपके डार्क स्पॉट्स धीरे धीरे मेल्ट हो जाएंगे। सो गाइज ये है इसके पूरे सिक्स स्टेप्स, जिसमें फर्स्ट है गोल्ड स्क्रब, सेकंड है gold peel off mask, third है गोल्ड जेल, फोर्थ है गोल्ड क्रीम, फिफ्थ है गोल्ड सीरम और सिक्स्थ वाला स्टेप है Swiss magic dark spot corrector cream, जो कि वो वाला वाइट कंटेनर में आता है। तो इन सबको मैं अभी बारीकी से यूज़ करके दिखाऊंगी। मैंने अपने फेस को ठंडे पानी से वॉश कर लिया है और अभी इसका जो पहला वाला स्टेप है गोल्ड स्क्रब, ये यूज़ करूँगी। तो इसकी कंसिस्टेंसी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। ये एकदम भी स्क्रब जैसा बिल्कुल नहीं, हार्श नहीं लगता है, इसमें उतना ज़्यादा दाना नहीं है। इसकी कंसिस्टेंसी एक गोल्डन जेल की तरह है और इसमें छोटे-छोटे गोल्ड फ्लेक्स दिए गए हैं। और इसको आपको अपनी फेस पर पाँच मिनट तक स्क्रब करना है।
जिसमें से पहला तीन मिनट आपको स्क्रब करना है एंड उसके बाद आपको जो अपनी फिंगर से भीगी हुई यानी कि डैम्प फिंगर से इसको सर्कुलर मोशन में मसाज करना है, तभी आपकी डेड स्किन सेल्स को निकाल देगा। तो यहाँ पर मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट बात ये बोलना चाह रही हूँ कि चाहे आप कोई भी स्क्रब या फिर फेस मास्क यूज़ कर रहे हो, उससे पहले मेक श्योर करें कि आपकी फेस क्लीन हो, जिससे आप स्क्रब या फिर मास्क जो भी अपनी फेस पर अप्लाई कर रहे हो वो बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स दे। और हाँ, ये सारे जो मोशंस मैं दिखा रही हूँ स्क्रब करते वक्त, इन सबको ज़रूर फॉलो कीजिए और ख़ास करके एप्लीकेशन करते वक्त सर्कुलर मोशन का ध्यान रखिए। मैं यहाँ पर फास्ट फॉरवर्ड दिखा रही हूँ, लेकिन जब आप मसाज करेंगे तो जेंटली करना है और जब इस तरीके से एब्जॉर्ब हो जाएगी आपकी स्किन पर तो तब आपको ठंडे पानी से वॉश कर लेना है। तो अभी मैं फॉलो करने जा रही हूँ दूसरा वाला स्टेप जो कि है Biotique gold peel off face mask. बाकी दूसरी कोई भी पील ऑफ फेस मास्क की तरह ही इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही ज़्यादा ठीक है एज यू कैन सी. और इसमें ना ग्लिटरी गोल्ड फ्लेक्स दिए गए हैं जो इसकी कंसिस्टेंसी को और भी बहुत ज़्यादा शानदार बनाती है। अभी इस मास्क को अपनी फिंगर टिप की मदद से पूरी फेस पर अप्लाई कर लेना है और अप्लाई करते वक्त दो बातों का ध्यान रखना है। एक नंबर है कि इसको पूरी फेस पे अप्लाई करते वक्त अपनी आई साइड एरिया को छोड़ दे, क्योंकि इसमें बहुत अजीब सा स्मेल है, तो आँखों के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में आने से आँखों में इरिटेशन का प्रॉब्लम हो सकता है। और जो दूसरी बात ये है कि इसको लगाते वक्त ख़ास ध्यान रखना है कि इसका जो लेयर है वो बहुत ज़्यादा थिक ना बने, लाइट कवरेज हो तो ही सूखने में आसानी होगी और निकालने में भी आसानी होगी। और बहुत ज़्यादा अगर आपने लगा लिया तो सूखने में बहुत ज़्यादा टाइम ले लेगा। और ये जो मैंने जितनी भी क्वांटिटी का ख़रीदा है उसमें ना दो लोग आसानी से facial कर सकते हैं। और दो लोग facial करने के बाद कुछ कुछ product like serum, dark spot reduce cream बच जाएगा। तो अभी मेरा पील ऑफ मास्क सूख चुका है तो इसको मैं अभी निकाल लूँगी। तो देखिए नीचे से लेकर ऊपर की तरफ इसको हल्के हाथों से खींचना है और ये कितना इजीली निकल आएगा और आपको ना एक विजिबल रिजल्ट गाइस इसके बाद ही देखने को मिल जाएगी।
ये देखिए बहुत ही अच्छा वाला एक ग्लो आ रहा है। सिर्फ यही वाला पील ऑफ फेस मास्क नहीं है, कोई भी peel off face mask use करने के बाद ना फेस पर एक बहुत ही इंस्टेंट ग्लो आता है। लेकिन हाँ, पील ऑफ मास्क यूज़ करना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, क्योंकि मतलब निकालते वक्त ना थोड़ा-थोड़ा लगता है फेस में, इसलिए I really don't like this. But as you can see a visible result after this. After peel off mask मैंने अगेन अपनी फेस को ठंडे पानी से वॉश कर लिया है एंड देख ही सकते हो कितना चमक रहा है मेरा फेस। सो मैं भी यूज़ करना चाह रही हूँ थर्ड स्टेप जो कि है गोल्ड जेल। तो इसको मैं भी थोड़ा सा हाथ में ले रही हूँ, इसमें भी गोल्ड फ्लेक्स विजिबल है, बहुत छोटे-छोटे साइज़ के। तो इसको यूज़ करने का जो तरीका है उसको लेना है अपनी हाथों पर और जहाँ कहीं भी इसको आपको लगाना है, लाइक फेस, अगर आप नेक पर भी लगाना चाहते हो तो वो भी लगा पाओगे। सो मैं यहाँ पर अपनी फेस के लिए लगभग फाइव ग्राम का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इतनी प्रोडक्ट मैं अपनी फेस पर अभी अप्लाई कर ले रही हूँ फिंगर टिप की मदद से, और उसके बाद ना इस प्रोडक्ट को हल्के हाथों से मसाज करते जाना है until it completely blend on your skin. इस FACIAL KIT की ना ज़्यादातर प्रोडक्ट में टाइम मेंशन नहीं किया गया है कि कितनी देर तक आपको ये यूज़ करना है, मसाज करना है, लेकिन अब ऐसा लिखा गया है कि कम्प्लीटली एब्जॉर्ब होने तक आपको ये मसाज करना है। तो ये जेल है इसलिए ना थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपकी स्किन टाइप के ऊपर खास करके डिपेंड करेगा कि ये कितनी देर लेगी आपकी स्किन में एब्जॉर्ब होने के लिए। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो जल्दी हो जाएगी और अगर आपकी स्किन ऑयली है तो थोड़ा सा वक्त लगेगा। थर्ड स्टेप अप्लाई करने के बाद क्या करना है, इसको रखना है या फिर धो लेना है, ये कहा नहीं गया था साफ साफ। सो मैंने धो लिया है क्योंकि फोर्थ जो स्टेप है वो है बायोटिक का गोल्ड क्रीम। अब जेल के ऊपर क्रीम कैसे लगाए, इसलिए मैंने अपने फेस को ठंडे पानी से वॉश कर लिया है। सो ये देखिए क्रीम जो है थोड़ा सा पीच कलर का है, तो इसको थोड़ा सा ही मैं ले रही हूँ क्योंकि अभी मेरी फेस बहुत ही ज़्यादा ऑयली ऑयली लग रहा है वो जेल यूज़ करने के बाद, और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट भी लग रहा है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा लूँगी तो ब्लेंड नहीं होगा। जैसे कि मैंने थर्ड स्टेप यूज़ करते वक्त कहा था कि बायोटिक की कोई भी प्रोडक्ट के ऊपर ना मेंशन नहीं किया गया है कि कितनी देर तक अप्लाई करना है। जस्ट ये कहा गया है कि ब्लेंड कीजिए, मसाज कीजिए इसको जब तक कि ना ये कम्प्लीटली आपके स्किन पर ब्लेंड होता है। जेल को ब्लेंड होने में जितना ज़्यादा वक्त लगता है फेस पर, क्रीम उतनी ही जल्दी ब्लेंड हो जाती है। तो एज यू कैन सी अभी क्रीम विजिबल नहीं है क्योंकि मैंने बहुत ही लो कंसिस्टेंसी में लिया है। सो, ये अभी ब्लेंड हो चुकी है, लेकिन फिर भी मैं थोड़ी देर के लिए इसको हल्के हाथों से मसाज करूँगी, स्पेशली अंडर आई एरिया, क्योंकि अंडर आई एरिया में बहुत ही ज़्यादा डार्क स्पॉट्स होते हैं और डार्क सर्कल भी होते हैं। तो जिस जिस जगह पर ना आपकी फेस पर पिगमेंटेशन या फिर डार्क स्पॉट्स है तो उस उस जगह पर ना थोड़ा सा वक्त लेकर जेंटली मसाज कीजिए। आई होप कि it will provide you a visible benefit. मैंने फोर्थ स्टेप जस्ट अप्लाई कर ही लिया था, उसके बाद मैंने देखा कि इसका फिफ्थ स्टेप जो है वो है गोल्ड सीरम। तो मुझे ये स्टेप कुछ समझ में नहीं आया क्योंकि सीरम बाद में कैसा लगा सकते हो क्रीम लगाने के बाद, तो पहले क्रीम लगाया नहीं जा सकता है, पहले सीरम लगाना पड़ता है, सीरम के बाद ही क्रीम लगाया जाता है। तो ये वाला स्टेप मुझे कुछ समझ में नहीं आया। तो क्रीम के ऊपर मैं सीरम कैसे लगा सकती थी, इसलिए मैंने फेस को फिर से वॉश कर लिया है और उसके बाद मैं अप्लाई कर रही हूँ ये गोल्ड सीरम, जिसकी नाम गोल्ड है लेकिन इसकी कंसिस्टेंसी अदर सीरम की तरह ही है और थोड़ा सा सॉफ्ट है और वाइट कलर का है, ठीक है। तो इसको थोड़ा अमाउंट में लेकर ना अपनी स्किन के ऊपर टैप टैप करके लगा लेना है और मसाज बहुत ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि सीरम बहुत इजीली फेस पर एब्जॉर्ब हो जाती है। आफ्टर सीरम मैं यूज़ कर रही हूँ Biotique advanced Ayurveda Swiss magic dark spot corrector cream, जो कि है 15 ग्राम का। तो इसको उस उस जगह पर लगाना है जहाँ पर आपको डार्क स्पॉट की परेशानी है। तो इस facial में मुझे जो लगा, जो कुछ products like gold cream, gold serum and ये डार्क स्पॉट करेक्टर क्रीम बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में दिया गया है, जिससे कि आप facial करने के बाद भी बचे हुए प्रोडक्ट कुछ दिनों तक यूज़ कर सकते हो। ओवरऑल ये देखिए मुझे अच्छा ही लगा क्योंकि इसको ना यूज़ करने के बाद एक बहुत ही इंस्टेंट एक बेनिफिट जो है वो नज़र में आता है। फेस पहले से भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है और ग्लोइंग लग रहा है। सो ओवरऑल मुझे ये जो facial किट है बहुत ही अच्छा लगा। वीडियो जब एंड तक देख ही लिया है गाइस, तो वीडियो को एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइए ताकि बाकी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।